नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। विपक्ष के ब्रह्मास्त्र का PM Modi ने दिया करारा जवाब, India गठबंधन पर किया जोरदार प्रहार, East India का जिक्र कर Indian Mujahideen से की विपक्षी गठबंधन की तुलना। PM Modi के वार से कांग्रेस हुई पस्त, Indian Mujahideen से तुलना करने पर बौखलाई कांग्रेस। राहुल ने कहा, जो कहना है कह लीजिए, हम India हैं। मोदी सरकार को घेरने के लिए विपक्ष ने बनाई नई रणनीति, केंद्र के खिलाफ विपक्ष ला सकता है अविश्वास प्रस्ताव, Manipur पर संसद में पीएम के बयान की मांग रहेगी कायम। gyanvapi के ASI survey के खिलाफ मुस्लिम पक्ष की याचिका हाईकोर्ट में स्वीकार, 26 जुलाई को आएगा फैसला, दो दिन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने सर्वे पर लगाई थी रोक। Seema Haider के बाद चर्चा में आई अंजू मीना, प्रेमी से मिलने झूठ बोलकर पहुंची पाकिस्तान, हिंदू महिला के साइको होने का किया जा रहा दावा। और खबरों की शुरुआत में बात करेंगे PM Modi के विपक्ष पर प्रहार की। संसद में लगातार Manipur के मुद्दे पर विपक्ष का हंगामा बरकरार है। संसद में Manipur के मुद्दे पर गतिरोध दूर करने के लिए आगे की रणनीति बनाने को लेकर सरकार जुटी हुई है। इसी को लेकर आज बीजेपी संसदीय दल की बैठक हुई। इस बैठक में PM Modi भी मौजूद थे। उन्होंने विपक्ष पर हमला बोला और कहा कि ऐसा दिशाहीन विपक्ष आज तक नहीं देखा। केवल India नाम लेने से कुछ नहीं होता। East India Company ने भी India लगाया था, Indian Mujahideen के नाम में भी India था। डॉक्टर साहब, PM Modi के इस बयान के क्या मायने हैं?
देखिए, एक नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा था कि India वर्सेस मोदी। आप ये समझिए, ये जो नाम रखा गया INDIA, और इसको लेकर के बहुत सारे लोग बहुत खुशियां मना रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी का तो बोलना वाजिब था। उन्होंने कहा कि भाई देखिए, India नाम रखने से कोई India नहीं हो जाता। बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जो देश विरोधी India के खिलाफ काम करते हैं, जैसे Indian Mujahideen, उसमें भी India नाम है। East India Company आई थी, वो भी हिंदुस्तान को लूटने आई थी, ये भी लूट रहे हैं।
अब कई सारे नाम उन्होंने छोड़ दिए। Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, Communist Party of India Marxist Leninist ML, Communist Party of India Maoist, ये सब टेररिस्ट हैं, ये देश विरोधी टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग हैं। चाइनीज पहले रशियन पैसे पे यहां पे राजनीति करते थे, अब चाइनीज पैसे पे काम करते हैं। तो नाम रखने से तो कोई हिंदुस्तान का स्पोक्स पर्सन तो नहीं बन जाता। तो ये एक टग ऑफ वॉर है, नैरेटिव की लड़ाई है कि जिसमें प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी की तरफ से यह कहा जा रहा है कि ये India वाले हैं, ये गुलामी मानसिकता वाले लोग हैं, ये एक ऐसा आइडिया ऑफ India लेकर के चलते हैं कि जिसमें कोई संस्कार नहीं, जिसमें संस्कृति नहीं, जिसमें इतिहास नहीं, जिसमें हिंदुत्व नहीं, जिसमें परंपरा नहीं, जिसमें हिंदुस्तान की प्राचीनतम जो विशेषताएं हैं उसकी कोई जगह नहीं। भारत वर्सेस ये India का नैरेटिव गढ़ा जा रहा है और सही गढ़ा जा रहा है। अगर विचारधारा की लड़ाई ही लड़नी है पॉलिटिकल पार्टीज को, तो ये फर्क करना जरूरी है कि ये India, ये तो बाद में नाम आया, ये हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान हिंदुस्तान के तौर तरीके पे ही चलेगा। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी ने जो अटैक किया वो वाजिब अटैक है।
जी बिल्कुल, वहीं PM Modi के इस बयान के बाद कांग्रेस को सबसे ज्यादा मिर्ची लगी। Rahul Gandhi और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की बौखलाहट सामने आ गई। PM Modi ने विपक्ष की तुलना Indian Mujahideen से की तो कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने अब पीएम पर पलटवार किया और ट्वीट करते हुए कहा कि आप हमें कुछ भी बुलाएं लेकिन हम India हैं। उधर संसद की कार्रवाई के दौरान मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम के बयान पर Manipur मुद्दे को लेकर केंद्र सरकार को घेरना शुरू कर दिया। डॉक्टर साहब, PM Modi ने अगर विपक्ष पर प्रहार किया तो फिर क्यों कांग्रेस इतना बौखला गई?
देखिए, चोर के दाढ़ी में तिनका वाली कहावत है। ये कह रहे हैं भाई कुछ भी कह लीजिए, भाई कुछ भी नहीं कहा जा रहा, तुम अपने आप को India से तुलना करने लग गए। तो ये बताओ, ये कैसा तुम्हारा गठबंधन है जो विदेशियों के साथ मिलकर हिंदुस्तान को नुकसान पहुंचाता है? ये कैसा India है जो चाइनीज एम्बेसी से, चाइनीज सरकार से पैसे लेता है? ये कैसा India है जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ बाकायदा करार करता है, एमओयू साइन करता है? ये कैसा India है जो पाकिस्तान की भाषा बोलता है? ये कैसा India है जो हर बार इंडियन आर्मी के हर कारनामे के ऊपर सबूत मांगता है। ये कैसा India है जो दुनिया भर में जाकर ये कहता है कि हिंदुस्तान के अंदर, इस India के अंदर कोई डेमोक्रेसी नहीं है। ये कैसा India है जहां पंचायत चुनाव के अंदर आप 50-50 लोगों की जान ले लेते हो। ये कैसा India है जिसमें अपोजिशन अगर प्रोटेस्ट करने निकले तो पटना में उसे लाठी से मार के खत्म कर देते हो। ये कैसा India है जो हर चीज जिसकी खूबी के लिए हिंदुस्तान जाना जाता है उस पर सवाल जवाब करते हो। तो ये तो चोरी पकड़ी गई, तो ये बौखलाहट तो जरूरी है। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर कोई अटैक नहीं कर पाए Rahul Gandhi. उन्होंने क्या कहा, जो कहना है कह लीजिए, हमें कितनी भी कुछ कह दीजिए उससे कोई मुझे फर्क नहीं पड़ता। वाकई Rahul Gandhi पे अगर फर्क पड़ता अपनी क्रिटिसिज्म के ऊपर तो आज वो बेहतर एक राजनेता होते। तिरपन साल की उम्र में अगर कोई शख्स ये कहता है कि वो अभी भी सीख रहा है, हिंदुस्तान को जानने की कोशिश कर रहा है, तो आप ये समझिए कि ये किस हालत में कांग्रेस पार्टी पहुंच गई है।
जी बिल्कुल, अब PM Modi के बयान से कांग्रेस तिलमिलाने लगी तो विपक्ष ने नई पैतरेबाजी शुरू कर दी। संसद में विपक्ष के हंगामे को बरकरार रखने और केंद्र के खिलाफ आगे की रणनीति पर चर्चा करने के लिए विपक्षी गठबंधन India की बैठक बुलाई गई, जिसमें विपक्ष की ओर से केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने पर चर्चा की गई। साथ ही तय हुआ कि Manipur मुद्दे पर संसद में PM Modi के बयान की मांग को कायम रखा जाएगा और हंगामा ऐसे ही बरकरार रहेगा। डॉक्टर साहब, क्या विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाएगा? ये संभव है? और लाएगा तो क्या वो पारित हो पाएगा?
देखिए, ये सी कहते हैं दीवार पे अपने सर को जाकर के पीटना, ये सोचते हुए कि दीवार को तोड़ देंगे, इंजर्ड हो जाओगे। ये ऐसी स्ट्रेटजी पता नहीं किसने बनाई कि जिसमें शुरुआत में ही सबको मालूम है कि हारने वाले हो। ऐसा मैच खेल रहे हो कि जिसमें हार सुनिश्चित है और ये जानते हुए भी आप कूद रहे हो। क्या लग रहा है कि Manipur के ऊपर चर्चा होगी और आप जो है प्रधानमंत्री मोदी की सरकार को गिरा ले जाएंगे? सौ से ज्यादा कुछ सीटें हैं कांग्रेस के अलायंस के पास और आप साढ़े तीन सौ एक जो बिल्कुल ही सॉलिड, रॉक सॉलिड बहुमत के साथ सरकार चल रही है, उसको आप चुनौती दे दोगे? ये स्ट्रेटजी तो गलत है, लेकिन क्या करें, प्रधानमंत्री मान नहीं रहे। भारतीय जनता पार्टी को झुकाने में ये लोग कामयाब नहीं रहे। अब ये चाहते हैं कि अविश्वास प्रस्ताव पेश किया जाए ताकि बोलने की पूरी आजादी मिले, ताकि Manipur के ऊपर बाकायदा इसके ऊपर चर्चा की जाए। तो प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से पीयूष गोयल साहब ने राज्यसभा में आज कह दिया कि डिस्कशन करना करो, 267 पे करना है तो 267 के तहत ही करेंगे, आपकी ही बात मान लेते हैं। लेकिन फिर ये मत कहना कि सिर्फ Manipur के ऊपर डिस्कशन होगा। डिस्कशन फिर बंगाल में जिस हिसाब से 50 लोग अभी पंचायत में मारे गए हैं, जिस तरीके से हर दिन रेप हो रहा है राजस्थान में, उसके ऊपर भी चर्चा होगी, छत्तीसगढ़ के ऊपर भी चर्चा होगी, हर राज्य के बारे में फिर चर्चा होगी। तो इसमें ये लोग भाग गए। अब दिक्कत क्या है कि जो खबरें आ रही है कि कई सारे जो सेंसिबल लोग हैं उन्होंने कहा कि मत करो ऐसा, अपनी ही बेइज्जती होगी। लेकिन देखिए विपक्ष ने यह तय कर लिया है कि संसद को नहीं चलने देना है। क्यों नहीं चलने देना है? कि ताकि मोदी सरकार कोई काम ना कर सके। अगर इकतीस इकतीस बिल जो है वो पड़े हुए हैं जिसको पास करना जरूरी है, तो उसको कैसे रोका जाए? तो आपके पास तो संख्या है नहीं, तो आप क्या करेंगे? तो आप दूसरा रास्ता डिसरप्शन का। तो डेमोक्रेसी में ये डिसरप्शन कितना जायज है, कितना नाजायज है, ये देश की जनता बहुत गौर से देख रही है। 2024 में इसी हिसाब से फैसला भी लिया जाएगा।
जी बिल्कुल, अब देखना यह है कि केंद्र के खिलाफ विपक्ष की ये रणनीति कैसे फेल होती है। आगे बात करेंगे ज्ञानवापी परिसर में सर्वे की। सुप्रीम कोर्ट में ज्ञानवापी मस्जिद के ASI survey पर दो दिनों की रोक के बाद हिंदू पक्ष की ओर से इस मामले में Allahabad high court में caveat डाली गई, जिसके बाद इस मामले में मुस्लिम पक्ष ने भी अपनी ओर से caveat दर्ज करवाई। अब ASI survey के खिलाफ मुस्लिम पक्ष की caveat को हाई कोर्ट में स्वीकार कर लिया गया है। अदालत में कल यानी 26 जुलाई को इस मामले में सुनवाई होगी। इस दौरान दोनों पक्ष कोर्ट में मौजूद रहेंगे और माना जा रहा है कि कल ही हाई कोर्ट अपना फैसला भी सुना देगा। डॉक्टर साहब, क्या कुछ हाई कोर्ट में हो सकता है?
देखिए, ये तो दिन के उजाले की तरह साफ है, ये तो टेक्निकलिटीज में लोग फंस रहे हैं। वहां gyanvapi mosque का नाम होता है तो नाम से ही गड़बड़ है भाई। ये उर्दू, फारसी, अरबी, यही सब करते करते जिंदगी इन लोगों की गुजर गई, और मस्जिद का नाम जो है वो gyanvapi कैसे रखा जा सकता है भाई? तो इसका मतलब दाल में कुछ काला नहीं, पूरी दाल ही काली है, वो पूरी मस्जिद ही मंदिर को तोड़ के बनाई गई है। ये औरंगजेब का फरमान जिसने तुड़वाई उसके फरमान है, तमाम लिटरेचर है, और वहां पे जो साक्ष्य नजर आते हैं। दिक्कत क्या है, मुस्लिम पक्ष इसी तरीके कुतर्क को लेकर के राम मंदिर को डिफेंड करने की कोशिश कर रहा था। उस वक्त तो कई सारे इतिहासकार खड़े हो गए थे कि नहीं नहीं, ये हम कहते हैं था। ये तमाम ये जेएनयू, डीयू, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के जो तमाम वामपंथी देशद्रोही इतिहासकार है, ये जाकर के कोर्ट में खड़े होकर के गवाही देकर के आए कि जो बाबर ने बनाई मस्जिद वो समतल जमीन, नीचे तो कुछ है ही नहीं, वहां कभी कोई मंदिर था ही नहीं।
क्या हुआ? कहा गया भाई आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India को कि भाई खादो वहां पे अंदर देखो झांक के, खुदाई हुई, वहां पे जमीन ने सबूत उगलना शुरू कर दिया। यहां तो उसकी भी जरूरत नहीं है, यहां तो सबूत नजर आ रहे हैं सामने। उसके बाद भी आप ये कुतर्क करेंगे ये वक्फ की जमीन है, ये मस्जिद है, तो ये जो लोग सेक्युलरिज्म का ढोल पीटते हैं उनको इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए। हिंदुस्तान में हिंदुओं को प्रताड़ित करके सेक्युलरिज्म की रक्षा नहीं की जा सकती। ये गंगा जमुनी तहजीब की कस्में खाने वाले लोग, उनको समझ में आना चाहिए कि आप हिंदू सेंटिमेंट्स के ऊपर बुलडोजर चला करके यहां पे कोई नया आइडिया ऑफ India क्रिएट कर लेंगे तो ये India बदल चुका है और कोर्ट में वही होगा जो न्याय है। न्याय क्या है कि मंदिर था, मंदिर है और आगे भी मंदिर ये बनेगा।
जी बिल्कुल, अब देखना यह है कि हाईकोर्ट इस मामले पर क्या कुछ फैसला सुनाता है। आज की आखिरी खबर में बात करेंगे सीमा हैदर पर। पाकिस्तान से भारत आई सीमा हैदर की गुत्थी कई महीनों बाद भी नहीं सुलझ पाई है। जांच एजेंसियां मामले की पड़ताल कर रही हैं और सीमा के सभी दस्तावेजों की तस्दीक करवाने उन्हें पाकिस्तान भेजा गया है। इसी बीच सीमा हैदर जैसा ही एक और मामला सामने आया है, जिसमें एक हिंदुस्तानी महिला अंजू मीना अपने प्रेमी से मिलने पाकिस्तान पहुंच गई है। बताया जा रहा है कि अपने पति और बच्चों को छोड़कर अंजू 21 जुलाई को पाकिस्तान अपने पुरुष दोस्त नसरुल्लाह से मिलने पहुंची थी, जिसके बाद अब अंजू और नसरुल्लाह के शादी करने की अटकलें लगाई जा रही हैं। हालांकि अंजू को लेकर उसके सनकी होने के दावे किए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब, एक और मामला, क्या इतना आसान हो गया है India पाकिस्तान के बॉर्डर को क्रॉस करना?
देखिए फर्क है दोनों केस में। जो सीमा हैदर आई वो इलीगल तरीके से आई और ये जो अंजू मीणा है ये लीगल तरीके से पाकिस्तान गई बाकायदा वीजा लेकर के। अब जो खबर आ रही है वहां से वो ये कि वो वहां नसरुल्लाह से शादी कर चुकी, उसने वीडियो रिलीज किया, बताया बहुत खुश है, तो खुश रहने दिया जाए, उसको उधर ही रहने दिया जाए, भारत आने की कोई जरूरत नहीं है। आपको आपकी जिंदगी, आपकी खुशियां मुबारक। लेकिन यह सवाल उठ रहा है कि भाई बच्चों को छोड़ दिया इधर ही, पति को छोड़ दिया इधर ही, दोनों केस बड़ा ही सिमिलर है। अब पाकिस्तान में इसका क्या रिस्पॉन्स होगा, क्योंकि इसको तो शादी करने के लिए धर्म परिवर्तन करना पड़ेगा, पाकिस्तान में कोई भी या किसी भी मुस्लिम लड़के से शादी करने के लिए जो पहली शर्त है वो यही है कि उसको धर्म बदलना पड़ेगा, अदरवाइज वो शादी मानी ही नहीं जाएगी। और जो वीडियो रिलीज की है आज, उससे ऐसा लग रहा है कोई प्री वेडिंग शूट चल रहा है। बाकायदा ड्रोन वगैरह से तस्वीरें खींच करके बाकायदा उसने वो डाला है, कहा है कि मेरे पति मेरे बच्चों को आप जो है तंग ना करें और हमें यहाँ पाकिस्तान में ही रहने दे। तो उनको उनकी ज़िंदगी मुबारक, उनको उधर ही रहने देना चाहिए। इन सब मुद्दों के ऊपर ज़्यादा मीडिया जो टाइम बर्बाद करती है वो बर्बाद बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
जी बिल्कुल, अंजू के पाकिस्तान जाने के बाद वहां से किस तरह का रिएक्शन सामने आता है वो देखने वाली बात होगी। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।